अर्यारा की सुनारिया जेल में कारवास की सजा़ काट रहा Δेरा सच्चा सौदा का प्रमुक गुर्मीत रामरहीम, जो एक बलातकारी है, बलातकार का दोशी है, बो चालीस दिन 250 पैरोल पर बाहर आया है। जिल से बाहर आकर गुर्मीत राम रहीम ने अपना एक वीडियो भी बनाया है, इसे जारी किया है, जिसमें वो अपने तमाम समर्सकों के नाम संदेश जारी करता देख रहा है। अपने आश्रम पर महिला अन्याईयों से बलातकार का दोशी है, उसे इस मामले में 20 साल कारवास की सजा मिली है, अगस्त 2017 में पच्छकुला में CBI की एक विशेश अदालत में उसे दोशी ठहराया था, फिलहाल 40 दिन की पैरोल पर बाहर आके उसने अपना एक वीडियो बनाय है और जारी किया है, प्यारी साथ संगे जीयों, हम फिर से आपके दर्शनों के लिए यूपी आश्रम में पहुंच चुके हैं, और आप सबको बहुत बहुत आशिरवात, मालिक सबको खुशियां दे, द्या मेरे मसे नवाजे, और आपने पहले की तरह जैसे आपको बोला था, कि आप मानते रहना अपने अपने घरों में, जैसे भी आपको बताएंगे, जुम्यवार लोग उसके अकॉर्डिंग करना है, मनमर्जी नहीं करनी, बगदर नहीं करनी, सो ये आप जिरूर मानियेगा हमारी बात, हमेशा मानते हैं, हमें घरव है आप लोगों पे, हमा बाते होती ही रहेंगी, सारी बाते करेंगे आपसे, लेकिन आपने माननी है बात, हमें पता कहने की जुरूरत नहीं इतनी बार, कि जुम्यवार आपको जैसे कहेंगे, उसके अकॉर्डिंग, आप लोगों ने चलना है, उसके अकॉर्डिंग बात करनी है, तो अभी बस थो मत करो और ज्यादा खुशी आएंगी तो यह हम यहां पे खड़े हुए हैं और यह तेरा वास यूपी का आप देखी रहे हैं सारे पता तो आपको चली गया तो बहुत बहुत आशिरवाद फिर बात करेंगे बाते करते ही रहेंगे आप लोगों से बस आप जुड़े रहना बाते करते रहना और छोटे बच्चों को भी बहुत आशिरवाद जवानों को भी आशिरवाद और बुजर्गों को की हमारे तो सारे बच्चे हैं जैसे एक बच्चे ने पूछ लिया था उसके साथ उसके पापा थे दादा थे कहले हैं का गुरू जी पिता जी मैं भी पिता जी कहता हूं मेरा पापा भी पिता जी कहता है और मेरा दादा भी कहता है तो हमने का बेटा कहत में नियागवर बता देते हैं संत जो होते हैं उनके लिए भगवान की आउलाद अपनी आउलाद होती है तो इसलिए पिता जी कहते हैं सारे क्योंकि हमारे सारे बच्चे हैं जो भगवान की आउलाद हैं वो हमारी आउलाद हैं तो सारों को आशिरवाद सारी भगवान की पत्या की साज़ेश रचने के लिए भी पिछले साल चार अन्य लोगों के साथ दोशी ठहराया गया था NBT Online की रिपोर्ट